नवशकर स्वागत आप सभी का इतिहास की क्लास में और इतिहास में आज हम मौरय उत्तर काल के सम्मन्द में कुछ important बात देखने वाले जैसा कि हम सभी को पता है कि मौरय उत्तर काल मतलब मौरय काल के बाद post-mory period के बाद हमको ब्राम्भन वंश और विदेशी शाशक मतलब जिसमें हमने पहला वंश, कुशान वंश, शक वंश इसके बारे में पढ़ा था तो इकठे हम क्या करते हैं मौरित्तर काल के बाद आने वाली जो कल्चरल पोडशन है उसको देखते हैं जिसमें मुख्य रुप से आज हम दिखने वाले हैं कि जो कला का विकास हुआ, ब्राम्भन वंश के समय है, यह जो विदेशी शाशक थे, जैसे शाक रहा हो गया, कुशान वंश हो गया इनके समय, जो मुख्य कला का विकास बना जाता है, जिसमें हम मानते गंधर कला और मतू कला का साथ महानों के समय थोड़े से दक्षिन चेतर में भारत के अमरावति कला का विकास बाना जाता है और परिछा की द्रिश्टी से ये टॉपिक बहुँँ ज्यादा महत्पुण है तो इसके आज हम चर्चा करने वाले हैं तो जैसा कि टॉपिक का नाम है मौर उत्तरकाल है थोड़े से फैक्ट उसको हम बाद में देख लेंगे सबसे पहले कला की इस प्रकार की कला है तो मूरती कला की तीन शैलिया यहां पर पढ़ने वाले हैं गंधार कला मॉधुर कला मॉधुरा कला मरवति कला CGPAC को target करके पढ़ रहे हो व्यापम को target करके पढ़ रहे हो या कोई भी exam को target करके पढ़ रहे हो जिसमें भारती तिहास का portion है तो definitely उसमें कुछ ना कुछ कला का portion, सस्कृति का portion आही जाता है तो देखिए क्या यहाँ पर यह जो था, एक ब्राम्हण वंश और एक विदेशी शाष्कों के संबन्द में वंश तो विदेशी वंश के तौर पे हमने एक पढ़ा था कुछान वंश के बारे में और शक वंश के बारे में तो इनके समय में एक मुर्तिकला का विकास हुआ गांधार छेत्र में मतलब उत्तर पस्षिम भारत का चेत्र ठीक है उत्तर पस्षिम भारत का चेत्र वरतमान अगर आपका हो तो अफगानिस्तान पाकिस्तान वाला चेत्र बोल सकते हो मतुरा तो यह आपको पता ही है ठीक है उत्तर प्रदेश जो वरतमान का आप मतुरा जानते हो वहाँ पर जिस कला का विकास हुआ अमरवती चेत्र था गुंटूर जीला बोल सकते हो अमरवती कला माना जाता है उस शैली को शैली मतलब मुर्तियों में जिस प्रकार की विशेशता देखने को मिलती है उसके अधार पर ये तीनों क्लासिफाई किया गया है डेफिनेटली अब इस पे किसका प्रभाव पड़ा है ये देखो गया ये जो दो कला का विकास है जैसे कि मैंने बताया विदेशी शाशक कुशान वंश मुख्यूरूप से तो कुशान वंश के समय इन छेत्रों में ये दो कला का विकास हुआ रिस्पेक्टिव जो इनके एर भास हो वो अमरवति कला कहलाया तीनों कला की बात करें देखते चली का पहरे दिवान में बठाइए ये जो गंधार कला थी इस पे पूरा-पूरा विदेशी प्रभाव देख रेकर को मिलता है और विदेशी प्रभाव कौनसा हिंद यूनानी प्रभाव ठीक है यूनानी क प्रेरित हो, वो गांधार कला है, ठीक है, हेलेनिस्टिक आर्ट क्या बता है मैंने, जो युनानी कला होती है, मूर्ति कला की आप देखोगे, एक बार आप टाइप करना राम से उसको पता चल जाएगा, मूर्तियां बहुत सारी आ जाएगी आपको देखने के लिए, हेलेनिस कला से प्रभावित है, गंधार कला, ठीक है, बाकी मधुरा कला और अपरावती कला, एक तरीके से बोल सकते हो, भारती कला का प्रभाव इसमें देखने को मिलता है, चलो, अब देखो, इतनी बात क्लियर है क्या, जो लाइब जुने है, जैसा कि मैंने पहने लाइन कही आप से, अब बारी-बारी विशेस्ता देखते हैं, इन कला में, जैसे कि मैंने कहा, मूर्तियों में क्या-क्या प्रभाव देखने को मिलता है, उसके हिसाब से क्लासिफाई हुआ है, ये जो गंधार कला का विकास है, ये शक वंश और कुशान वंश के समय माना जाता है, मतुरा प्रभाव देखने को मिलता है, इसी कारण, इंडो-ग्रिक कला, इंडो-ग्रिक कला कहा जाता है, मुख्य केंद्र क्या, तक्ष सीला, तक्ष सीला, ठीक है, तक्ष सीला, मुख्य केंद्र, ये वही चेतर है भारत को उत्तर पस्चिम चेतर ध्या रखेगा ना, तो इंडो-ग्रिक कला, इसको कहते हैं, हिंद, युनानी प्रभाव देखने को मिलता है, इस वज़े से, युनान मतलब बोलते हैं, ग्रिक, इंग इस शैली को बुधिस्ट शैली या बुधिस्ट कला भी कहते है, ठीक है, जितनी भी मतलब इस शैली से मूर्तिया बनी, वो मुख्यता बुध गौतम बुध की बनी, इसकार थाण बुधिस्ट कला भी इस गांधर कला को कहा जाता है, clear है? तो अगली लाइन यहां से पता चल जाएगी क्या ये जो कला है बहुत धर्म से संबंदित है क्योंकि जब आप कुशान वंश पढ़ोगे जस्ट इसके पहले जो क्लास में मैंने बताया है उसमें ये बताया कि कुशान शासक ठीक है हिंदू प्रभाव, हिंदू सस्टित का प्रभाव तो देखने को मिलता ही है लेकिन द्विती अशोक बताया था मैंने किसको? कनिशको को याद है? कुशान वंश क्यों? क्योंकि अशोक के बाद जो सबसे ज़्यादा बड़ा एक बड़े शासक के नाम के तौर पे ध्यान अखे तो बौद धर्म का अनुयाई हुआ कनिशक कुशान मंज का क्लियर? तो चूकि उसी समय कला का विकास हुआ तो किस धर्म से प्रभावित होगा? बौद धर्म से प्रभावित होगा क्लियर है क्यों बुद्धिस्ट कला बोल रहा है इसको? बौद धर्म से सम्बंदित है ये कला कंपेर करके पढ़ना चाहे तो कंपेर करके पढ़ सकते है इंडिविजुली आप नोट करना चाहे है तो इंडिविजियली नोट भी कर सकते हो पहले इन दोनों को compare करेंगे क्योंकि लगभग लगभग कुशान शासकों के समय इसका विकास हुआ है मथुरा कला को पूर्णता भारती कला कहा जाता है क्योंकि इसका चेत्र विशेस है मथुरा के साथ साथ वरानासी कौशाम भी क्लियर है उत्तर प्रदेश वाला चेत्र बहुत धर्म की मूर्तियां तो मिली ही मिली इस कला के अंतरगत जैन धर्म की मूर्तियां भी मिली मतलब जैन जो गुरु होते थे उस समय उनकी भी कुछ मूर्तियां मिली और ब्रामण धर्म से संबंधित जिसको हम हिंदू धर्म भी कहते हैं वरतमान में वैदिक धर्म भी कहते हैं उस धर्म से संबंधित भी मतुरा कला के कला या शैली की मूर्तिया मिली तो यहाँ पर आप तीनों धर्म को देख सकते हो जबकि यहाँ पर केवल बुद्ध देखने को मिल रहे हैं और आगे अमरावति की बात करेंगे अगर साथ में तो बाकी मुर्तियां भी मिली हैं लेकिन बहुत धर्म की जादा मुर्तियां मिली हैं ये बोल सकते हो अधिक्तम मतलब पूरा 99% बॎधधध धर्म से संब्णित बॎधध जैन ब्रामर धर्म सभी धर्म का कॉंबिनेशन था इस कला में अमरावति कला में भी बॎधधध धर्म की मुर्तियां ज़्यादा देखने को मिलती है ठीक है चलो अब अंतर देखेगा क्या-क्या विशेस्ता है मूर्तियों में मूर्तियों की विशेस्ता की बात कर रहे है इसमें जो मूर्तिया बनी है बेसिकली गौतम बुद्ध की बात करेंगे ठीक है, मूर्तियों का example तो ले रहे हैं, लेकिन किस मूर्ति का, गौतम बुद्ध की मूर्ति का, गौतम बुद्ध की प्रतीमा का example हम लेके बात कर रहे हैं, गौतम बुद्ध की मूर्तिया कैसे बनी है, या थार्थ बनी है, या थार्थ मतलब जैसे कोई भी व्यक्ति, कोई आपर मुर्तियों को जैसे घुंगराले बाल गौतम बुद्ध के मूच देखने को मिलते हैं जो गौतम बुद्ध ने वस्तर पहने उसमें सलवट देखने को मिलता है मतलब रिंकल्स देखने को मिलते हैं प्रभा मंडल मतलब बुद्ध की जो मुर्ति थी उसके सर के गौताम बुद्ध के सर के चारो तरफ इस तरीके से एक चक्र जिसको धर्म चक्र भी बोल सकते हो आप क्या बोल सकते हो धर्म चक्र उसको प्रभा मंडल बोला गया सर के पीछे एक ऐसा प्रभा मंडल गोल सा वो प्रभा मंडल कह रहे हैं और साथी साथ गौताम बुद्ध जनरली यहाँ पर योग और ध्यान मुद्धरा में भी देखने को मिलते हैं कुछ-कुछ चीजें इन दोनों में कॉमन है मूर्थियों में ऐसा नहीं कि केवल यहाँ यहाँ योग ध्यान मुद्धर तो उसमें नहीं होगा ठीक है उसमें भी कई ऐसे विशेस्ता मिली हैं जो इसमें थी क्लियर लेकिन मुखी विशेस्ता जो है वो मैं आपको बता रहा हूँ तो घूंगराले बाल है यहाँ पर गौताम बुद्ध के विशेस्ता से प्रशन पूछा जाता है मुच है गौताम बुद्ध के सलवाट वस्त्र है प्रभा मंडल है योग और ध्यान मुद्र में गौताम बुद्ध यहां पर दिखते हैं वहाँ पर बात कर लेते हैं गौतम बुद्ध की आधर्श्वादी प्रतीमा है कैसी है आधर्श्वादी आईडियल एकदम स्टेचू है यहाँ पर गौतम बुद्ध की एकदम भगवान के जैसे उनको दिखा दिया गया है आईडियल एकदम आधर्श्वादी ठीक है यहाँ पर रियलिस्टिक बनाने की गौतम बुद्ध का, जो कुछ मुर्तिया मिली है, वो वस्तर विहीन है, जिनमें कोई भी वस्तर नहीं है, ठीक है, ये भी एक विशेस्ता ध्याना किएगा, मतुराकला की वस्तर विहीन मुर्तिया, मुर्ति जो गौतम बुद्ध की है, वो मूच विहीन मुर्ति है, बाल वि वो सीधा योग मुद्रा में बैठे हुए है। आशिरवात नहीं दे रहे है। यहाँ पर आशिरवात दे रहे हैं, अभय मुद्रा में हैं, वर मुद्रा में है. यह ध्याना खेंगे। ठीक है? भूमी इसपर्श मुद्रा भी कुछ देखने को मिलता यहाँ पर गौताम बुद्ध की, भूमी इसपर्ष, मतलब भूमी में एक तरीके से लेटे हुए, या भूमी को इसपर्ष करने हैं, उस तरीके की, मूर्तियां मथुला शैली में देखने को मिलती है, यह आप एड़ कर लेना, जो आखरी में मैंने बताया, वहाँ पर मूर्त जैसे मैं बोलूँ कि अब चेहरा बनाना तो मुझे आता नहीं, यह चेहरा बना दिया, ठीक है, और यह चेहरे के चारों तरफ ऐसा प्रभामंडल, प्रभामंडल मतलब यह ऐसा, मतलब एनलाइटनन पीछे से रोशनी आ रही है, ऐसा मतलब भगवान के नहीं रहता है, ऐस उसको प्रभामंडल बोल रहे है, देखो अब, मुर्तिया, अमरावति की सबसे बड़ी विशेस्ता है कि एकल मुर्ती नहीं है, ज्यादा तर, यहाँ पर आप एकल मुर्ती देख रहे हो, बुद्ध की, वैसी जैन धर्म के संबन में कुछ गुरुओं की मुर्ती आप एकल और कहानी, कहानी के रूप में मुर्तियों को बनाया गया है, अमरावति कला का सबसे बड़ा उदहाराणा, ठीक है, जैसे, एकल मुर्ती नहीं है, कहानीों के रूप में है, मतलब जातक कथाओं की मुर्तिया है, जातक कथा मतलब बौत धर्म, मतलब गौतम बुद्ध से ही मुर्तिया है यहाँ पर अमरवति शेली में clear? अब यहाँ पर एक लाइन वाइसी जो मैंने पहले बताया कि साथ वहनों और एक्षवाकू शाष्कों के सरक्षन में यह अमरवति कला का विकास हुआ यहाँ ठीक है? चलो अब आगे बात करते कि इन मुर्तियों में किसका प्रयोक किया गया मुर्ति बनाने के लिए तो देखेगा यहाँ पर दो काल विभाजित हो जाता है गंधार कला के लिए दो काल विभाजित हो जाता है यहाँ पर गंधार कला के विकास में जो मूर्तिया बनने लगी वो बुरे कलर की या काले कलर की या नीला धूसर कलर की पत्थर से बनाये जाने लगे बुरे काले नीले धूसर मतलब एक तरीके से क्या बोल सकते हो डार्क बोल सकते हो पत्थर की मूर्तिया बनाये जाने लगी क्लियर है चलो यहाँ पर बलवा पत्थर ठीक है बलवा पत्थर लाल खासकर लाल बलवा पत्थर से बनाये जाने लगा श्वेद बलवा पत्थर से भी कुछ मूर्तियां मिलती है लेकिन लाल बलवा पत्थर से मुख्यता मतुरा शैली की मूर्तियां देखने को मिलती है यहाँ पर जो मूर्तियां बन ग्रिक प्रभाव देखने को मिलता है, तो यहाँ पर एक युनानी देवता का नाम ध्यारको अपोलो, किसी को फोटो देखना है, गूगल करना, दिख जाएंगे अपोलो जी, तो युनानी देवता अपोलो के जैसे ही गौतम बुद्ध की मूर्तिया बनाई गए, exactly, exactly मतलब पूरा-पूरा प्रभाव देखने को मिला, युनानी देवता अपोलो का गौतम बुद्ध की प्रतीमा में, clear है क्या, यह important point हो सकता है, अब अगर पूछा जाए कि रित्य और श्रिंगार सम्मंधित जो मूर्तिया है, वो किस शैली का उधारण है, तो यह आएगा मधुरा यहाँ पर किसी भी गुरु की, जैसे जैन गुरु की बात करें, बहुत धर्मे के लिए गौतम बुद्ध की अमने बात कर लिए, तिर्थनकर बोलते हैं, जैन धर्म में जो गुरु होते हैं उनको, ब्रामर धर्मे से सम्मंधित कोई भगवान की मूर्तिया बना दिया बहुत इम्पोर्ट हैं, वैसे तो सारे पॉइंट, इम्पोर्ट हैं क्योंकि मैं इंप्वोट्न पॉइंट के बगेर बाती नहीं करता हूँ, सारे पॉइंट्स इंपोर्ट होते हैं मेरे, खैर तो निर्त्य और शिंगार कला की मूर्तियां मतुरा कला का उधारण है मतुरा शैली का उधारण चलो एक और बात यहाँ पर ध्यार अखलो अमरावति जो कला है शैली है उसका expansion उसका विस्तार श्रीलंका और दक्षिर पूरवी एशिया तक माना जाता है ठीक है इसका पूरे expansion और मतुरा कला का expansion मतलब इस पूरे छेतर में बता दिया और यूनानी या गांधार कला का जो उधारण है मतलब इस छेतर में माना जाता है expansion तो यह है मुख्यता गंधार मतुरा और अमरावति कला में difference परिश्र के दिश्चे से महतपुर्ण है याद कर लीजिएगा I think पूरा जो इस लोई फॉर्म करके जो बताया मैंने मतलब एक तरीके से पस्ट है चरक अयरुवेद अचारि तो अन्यमौरत्तर कालच साहिते के बारे में बात कर रहे है भरत मुनी का नाटे शास्तर धियान में रखेगा अशवगोश्का सदरानंद सोरी सदरानंद और बुद्धचरित ध्यान में रखेगा भास की रचना के तौर पे सवपनवा एस्वदत्ता ध्यान में रखेगा, चारुदत्ता ध्यान में रखेगा, उरूभंग ध्यान में रखेगा. ये एक तरीके से क्या है सारे फैक्ट है तो याद ही करना है और कुछ करना तो है, निए, इसके अलवा प्रिवियस क्लासेस में मैंने आपको बहुत सारी रACCNAS में बताये हैं और उसको आपको अलग से लिखने को कहा है क्योंकि परिक्षय में फोकश करता है आनए अर्थिक व्यवस्टा के तोर पे अगर बात करें मच्वहिश मतलब करें सबसे पहले कि सोने का सिक्क चलाए यह आपको बताया तो यह सारा ना परिशा की द्रिश्ची से बहुती को जाता है मौर इतार काल भी इंपॉर्टेंट है मौर इताकाल भी इंपॉर्टेंट है चले फिर मिलते हैं अगली क्लास । धन्यवाद